Hello friends, I welcome you on your own YouTube channel Apex Career Classes Agra. आज हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस और इन कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस के कॉन्सेप्ट को समझने के बाद में आप 15 में से कम से कम 10 मार्क्स ला सकते हैं। तो यहाँ पर आपको याद रखने हैं इन सभी कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस में आपका हर क्वेश्चन इक्वली इंपॉर्टेंट होगा। So let's start. Our first question is which of the following is prerequisite to learning a language. तो कई बार हम सोचते हैं कि लैंग्वेज लर्निंग तो हैबिट फॉर्मेशन से भी होती है, इमिटेशन से भी होती है, ओरल अप्रोच से भी होती है। तो यहाँ पर आपको क्वेश्चन पे ध्यान देना है। क्वेश्चन में क्या किया गया है कि प्री रिक्विजाइट यानी ऐसी कौन सी चीज़ है जिसके बिना लर्निंग संभव नहीं है। तो आपको ये बात याद रखनी है कि अगर बच्चा आपकी स्टडीज़ में इंटरेस्ट नहीं ले रहा है, अगर वो सीखने के लिए मोटिवेटेड नहीं है, क्योंकि अगर इंटरेस्ट लेगा तभी उसमें मोटिवेशन आएगा, तो इन that case वो सीख नहीं सकता। तो आपकी जो प्री रिक्विजाइट क्वालिटी हुई वो है मोटिवेशन। अगर किसी में मोटिवेशन नहीं है, सीखने की चाहत नहीं है, तो वो नहीं सीख सकता। Let's go to the next question. इसमें कहा गया है कि लैंग्वेज में हैबिट फॉर्मेशन का क्या मतलब है। For English as a second language the principle of habit formation means. तो इसमें आपके सामने ये तीन ऑप्शन दिए हैं, forming habits of speech, listening, reading and writing, forming habits of correct spelling and pronunciation, forming habits of reading other books. जब हम यहाँ पर यही बात कर रहे हैं कि हैबिट डेवलप करनी है और वो भी किसमें, सेकेंड लैंग्वेज की टीचिंग में, तो लैंग्वेज में जितनी भी चीज़ें आती हैं उन सबकी हैबिट डेवलप करेंगे। तो उसमें स्पीच आता है, लिसनिंग आती है, रीडिंग आती है, राइटिंग आती है, करेक्ट स्पेलिंग्स आती हैं, प्रोनाउंसिएशन आता है, और हम अदर बुक्स को भी जो कि उस लैंग्वेज में लिखी हैं स्टडी कर सकते हैं। तो इसका मतलब क्या है कि ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, हमें सबकी लिए हैबिट डेवलप करनी है। तो आपका आंसर हुआ C, first, second and third. Let's go to the next question. Our next question is Sangeeta, English teacher of class 7, first explains the different parts of a sentence and then she teaches the synthesis of sentences so that her learners can easily understand what she wants to teach. She is following the principle of. तो यहाँ पर उसने कहा है कि जो टीचर है उसने पहले डिफरेंट पार्ट्स बताए हैं सेंटेंस के, उसके बाद सिंथेसिस करना बताया है। तो यहाँ पर उसने कौन से प्रिंसिपल का प्रयोग किया है, कौन सी शिक्षण विधि का प्रयोग किया है। तो देखिए बेसिकली जो आपकी लैंग्वेज टीचिंग में इस तरह की शिक्षण विधियाँ आती हैं वो छः हैं, जिसमें पहली है सिंपल टू कॉम्प्लेक्स, सिंपल टू कॉम्प्लेक्स का मतलब क्या है कि पहले आप बच्चे को सिंपल चीज़ें पढ़ाओ, उसके बाद कॉम्प्लेक्स चीज़ें पढ़ाओ। अब इसमें दूसरा जो आता है वो है आपका psychological to logical. Psychological to logical का मतलब क्या है कि पहले आप बच्चे को वो चीज़ें पढ़ाओगे जहाँ पर उसकी नीड है, यानी बच्चे की आवश्यकताओं को आप ध्यान में रखते हुए अगर पढ़ाते हैं, उसकी रिक्वायरमेंट्स को ध्यान में रखते हुए पढ़ाते हैं, तो वो आपका साइकोलॉजिकल टू लॉजिकल है। इसके अलावा चार तो आपके सामने यहाँ पर हैं ही, जैसे इंडक्शन टू डिडक्शन। इसका अर्थ क्या है कि आप बच्चे को पहले एग्जाम्पल देंगे और बाद में रूल बताएंगे। तो जब एग्जाम्पल टू रूल पढ़ाते हैं तो उसे हम इंडक्शन टू डिडक्शन कहते हैं। अगला इसमें कंक्रीट टू एब्स्ट्रैक्ट, तो यहाँ पर कंक्रीट आप पहले बताएंगे। कंक्रीट का मतलब क्या है? That you can show to the learner, यानी जो आप दिखा सकते हैं। पहले आप उन चीज़ों के बारे में बताओ, फिर आप एब्स्ट्रैक्ट चीज़ों के बारे में बता सकते हो जिनको कि आप नहीं दिखा सकते। इसमें आपका अगला शिक्षण विधि दे रखी है नोन टू अननोन। इसका मतलब क्या है कि आप बच्चे को पहले नोन चीज़ें बताएंगे जिनके बारे में वो जानता है, उन चीज़ों के बारे में बात करेंगे, फिर अननोन के बारे में बात करेंगे। अगला है आपका एनालिसिस टू सिंथेसिस। इसका मतलब यह है कि पहले आप एनालिसिस देंगे। इसका मतलब क्या है कि आप डिटेल्स प्रोवाइड कराएंगे जो चीज़ आप पढ़ा रहे हैं उसकी, उसके बाद में आप उन चीज़ों को समराइज़ करेंगे। तो यहाँ पर अगर हम क्वेश्चंस देखें तो क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि टीचर ने पहले सेंटेंस के डिफरेंट पार्ट्स बताए हैं। इसका मतलब क्या है, सेंटेंस की डिटेल्स दी हैं, तो पहले डिटेल्स उसके बाद सिंथेसिस करना सिखाया। इसका मतलब analysis, analysis to synthesis the correct answer. Let's go to the next question. Which of the following follows the principle of psychological to logical? Psychological to logical का अभी मैंने मतलब क्या बताया था कि आपको बच्चे की नीड्स को ध्यान में रखते हुए पढ़ाना है। तो आपको ये देखना है कि यहाँ पर बच्चे की नीड्स की बात कहाँ हो रही है। तो देखिए अगर मैं फर्स्ट ऑप्शन को पढ़ता हूँ तो इसमें कहा गया है vocabulary and basic structure should be taught first depending on the needs and requirements of the learners. तो आपका आंसर कौन सा हो गया? फर्स्ट। सेकंड में कोई नीड की बात नहीं हुई है, थर्ड ऑप्शन में भी नीड की बात नहीं है और फोर्थ में भी नीड्स की कोई बात नहीं हुई है। Let's go to the next question. The teacher should not consider inadequacies in. Teacher को किस में कमी नहीं निकालनी है? लर्निंग कंटेंट में, प्रोसेस में, एनवायरनमेंट में या लर्नर में। तो आपको ये याद रखना है इस समय हमारी जो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है या एजुकेशन का जो प्रारूप है वो क्या है? चाइल्ड सेंटर्ड। कैसा है? Child centred. चाइल्ड सेंटर्ड होने का मतलब क्या है? इस समय हमारी टीचिंग लर्निंग प्रोसेस का जो केंद्र है वो लर्नर है, चाइल्ड है।
इसीलिए आप किसी में भी कमी निकाल सकते हैं। अगर किसी बच्चे को कुछ समझ में नहीं आया या कोई बच्चा क्लास में फेल हो गया है तो हो सकता है कि टीचर में कमी हो, हो सकता है कि जो कंटेंट सीख रहा है उस कंटेंट में कमी हो, हो सकता है टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में कमी हो, हो सकता है एनवायरनमेंट में कमी हो, लेकिन बच्चे में कोई कमी नहीं निकाली जा सकती, क्योंकि चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन का मानना है बच्चा एक्टिव है, अगर आप उसे उपयुक्त शिक्षण विधि का प्रयोग करते हुए पढ़ाते हैं तो बच्चे की समझ में आएगा। Let's go to the next question. A foreign non mother tongue teacher often faces the problem of a class full of reluctant and unmotivated learners. तो यहाँ लर्नर्स रिलक्टेंट हैं, अनमोटिवेटेड हैं, ऐसी कंडीशन में क्या करना है? आपको पता है मैंने क्या बताया अभी कि लर्निंग के लिए प्री रिक्विजिट होता है आपका मोटिवेशन, यानी अगर बच्चे में मोटिवेशन नहीं है तो उसकी लर्निंग नहीं हो पाएगी, और अगर लर्नर ही अनमोटिवेटेड है सीखना आपका प्रभावी नहीं होगा, तो आपको सबसे पहले उसको मोटिवेट करना है। तो मोटिवेट करने की बात कौन से ऑप्शन में हुई है वो हमें देखना है। पहले ऑप्शन को हमने पढ़ा using methods and strategies to motivate, यानी पहले ही ऑप्शन में मोटिवेट करने की बात हुई है, यही हमारा आंसर है। सेकंड ऑप्शन में मोटिवेट करने की कोई बात नहीं हुई है, थर्ड ऑप्शन में भी मोटिवेट करने की बात नहीं हुई है, और फोर्थ ऑप्शन में भी मोटिवेट करने की बात नहीं हुई है। Let's go to the next question. Motivation is an important factor in language learning. For example in class six, class six में मोटिवेशन एक इम्पोर्टेंट फैक्टर बताया उन्होंने कि क्लास सिक्स में क्या कर सकते हैं, तो किसके लिए? मोटिवेशन के लिए, यानी हमें लर्नर्स को मोटिवेट करना है, तो मोटिवेट करने के लिए आप सिक्स क्लास में क्या कर सकते हैं, ये हमारा मेन क्वेश्चन है। तो आपको ये देखना है कि हमें मोटिवेशन या इंटरेस्ट कहाँ से डेवलप होगा। तो यहाँ पर आपके सामने फर्स्ट ऑप्शन है मेमोराइजेशन। देखिए आपको याद रखना है मेमोराइजेशन तो आप कभी भी नहीं करवा सकते, क्योंकि एनसीएफ ने प्रोहिबिट किया है कि आप बच्चे से रोट लर्निंग नहीं करवाएंगे, रोट लर्निंग इज प्रोहिबिटेड। तो यहाँ पर आपका आंसर ये पहला तो नहीं हो सकता, इससे तो मोटिवेशन का मतलब ही नहीं है। अब दूसरा है systematic analysis and use of structures. अगर मैं systematic analysis use of structures करवाता हूँ तो वहाँ से भी मोटिवेशन नहीं मिल रहा है। लेकिन अगर आपको पता है कि अगर मैं कोई विजुअल डिवाइसेस का प्रयोग करता हूँ, गेम्स करवाता हूँ, तो बच्चा इंटरेस्ट लेने लगेगा, और आपको पता है कि जैसे ही इंटरेस्ट लेगा वो सीखने के लिए मोटिवेटेड भी हो जाएगा, तैयार भी हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो गया? Third option, use of visual devices and game like exercise. और डी ऑप्शन में कहा गया यूज़ ऑफ मदर टंग, तो मदर टंग का यूज़ करने से मोटिवेशन मिले, मतलब ही नहीं है। Let's go to the next question.
Language learners learn to do by doing, which activity supports this statement. In learners कैसे सीख रहे हैं? करके सीख रहे हैं। हालांकि ये जो करके सीखने का सिद्धांत है जॉन ड्यूवी का दिया हुआ है। तो यहाँ पर हमें ये देखना है कि लैंग्वेज में करने के लिए कुछ लर्नर्स को किस ऑप्शन में मिल रहा है। पहले ऑप्शन में बात करें तो उसने अपॉर्चुनिटीज़ दी हैं कि जिसमें लर्नर प्रैक्टिस कर सकते हैं। प्रैक्टिस करेंगे तो उनकी हैबिट फॉर्मेशन डेवलप होगा, यानी उन्हें लैंग्वेज में कंफर्टेबल महसूस होने लगेगा। तो पहले ऑप्शन में तो ये बात हुई है कि वो करने के लिए उन्होंने प्रैक्टिस दे दी है। सेकंड ऑप्शन में बच्चों के करने के लिए कुछ नहीं है, क्योंकि इसमें कहा गया है आप मदर टंग का यूज़ करने के बच्चों को एनकरेज करेंगे। यहाँ पर आप एनकरेज कर रहे हैं कि बच्चों को बेटर अंडरस्टैंडिंग आए, यहाँ पर बच्चा तो कुछ नहीं कर रहा है। अगर मैं सी में देखूँ, कंक्रीट टू एब्स्ट्रैक्ट आप जा रहे हैं, मूर्त से अमूर्त, तो यहाँ भी बच्चे के करने के लिए कुछ नहीं है। डी में टीचर आपका मॉडल राइटिंग और स्पीकिंग कर रहा है, तो यहाँ पर भी बच्चा कुछ नहीं कर रहा है। और हमें ब-, एक्टिव किसको रखना है? बच्चे को। याद रखना है बच्चा एक्टिव है, टीचर को हमें एक्टिवेशन नहीं दिखाना है। यहाँ पर जो हमें सक्रिय बताना है वो बच्चे को दिखाना है कि प्रश्न आपके यहाँ पर लैंग्वेज लर्नर्स के लिए हैं। Let's go to the next question. What is taught is not what is learned because, इसका मतलब क्या है कि जो सिखाया गया है ज़रूर नहीं कि वही सीखा भी गया हो। इसका कारण क्या हो सकता है? तो आप सभी जानते हैं कि जितने भी लर्नर्स होते हैं वो सभी इंडिविजुअली डिफरेंट होते हैं, तो सभी में इंडिविजुअल डिफरेंसेस हैं और इन इंडिविजुअल डिफरेंसेस की वजह से हर लर्नर की एबिलिटीज़ अलग हैं, इंटरेस्ट अलग हैं, इसके अलावा उनकी कैपेसिटी अलग है, उनका बैकग्राउंड अलग है, उनका कल्चर अलग है। तो इन सभी कारणों से अब मान लीजिए कि किसी का आईक्यू लेवल डिफरेंट है, इसका मतलब क्या है, एक टीचर ने सिखाया है तो एक बच्चे को बहुत अच्छा समझ में आ गया, एक को थोड़ा कम आया, एक को बिल्कुल ही नहीं आया। तो इसका कारण केवल और केवल इंडिविजुअल डिफरेंसेस हैं। तो हमें ये देखना है इंडिविजुअल डिफरेंसेस की बात किस ऑप्शन में हो रही है। मैंने पहला ऑप्शन देखा, इसमें इंडिविजुअल डिफरेंसेस नहीं है, क्योंकि इसमें कहा गया टीचर और learner can never fully master and discipline. Second में students pay attention during informal discussion, तो यहाँ पर भी इंडिविजुअल डिफरेंसेस की बात नहीं हुई है। इसके अलावा थर्ड ऑप्शन में है अ टीचर्स सोशियो इकोनॉमिक लेवल में डिफर, तो अगर हम देखें तो इसमें भी इंडिविजुअल डिफरेंसेस की बात नहीं हुई है। अब यहाँ पर डी ऑप्शन में अगर हम देखें तो स्टूडेंट्स में क्या है, डिफरेंट एबिलिटीज़ हैं, पर डिफरेंट पर्सनैलिटीज़ हैं और वो डिफरेंट वेराइटीज़ हैं उनके बैकग्राउंड की। इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर इंडिविजुअली वो डिफरेंट हो गए। तो यहाँ पर हमारा आंसर डी है, क्योंकि डी में बात हुई है इंडिविजुअल डिफरेंसेस की।
तो यहाँ पर आपका आंसर डी हो चुका है। Let's go to the next question. To make the learners imaginative and creative. अगर आपको लर्नर को इमेजिनेटिव बनाना है और क्रिएटिव बनाना है तो आप क्या करेंगे? तो यहाँ पर पहला ऑप्शन ये है कि provide opportunities to use the language in a focused manner in real life situations. अब हम क्या कई बार सोचते हैं कि एन सी एफ ने कहा है कि बच्चे को रियल लाइफ से जोड़ते हुए सिखाओ, तो यही आंसर होगा। गलत, क्योंकि आपको क्वेश्चन की लैंग्वेज भी देखनी है कि हमें बच्चे को क्या बनाना है, इमेजिनेटिव। अगर मैं रियल लाइफ सिचुएशंस से यूज़ करने की अपॉर्चुनिटीज़ बच्चे को दे रहा हूँ तो क्या वो इमेजिनेटिव हो रहा है? नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर ये मेरा आंसर नहीं होगा। सेकंड में मैंने देखा कि मैं बच्चे से कह दूँ कि इस स्टोरी का एंड कीजिए। जब बच्चा किसी स्टोरी का एंड करेगा तो कुछ ना कुछ इमेजिन भी करेगा, और कुछ ना कुछ इमेजिन करने के बाद उसके दिमाग में कोई आइडिया आएगा और उस आइडिया के आधार पर अपना कोई थॉट क्रिएट करेगा, यानी क्रिएटिव बनेगा। इसका मतलब क्या है? सेकंड ऑप्शन में इमेजिनेशन एंड क्रिएटिवनेस है। थर्ड में अगर मैं कहूँ कि मैंने बच्चे को अलाउ कर दिया है, फ्रीडम दे दी है उसकी मर्जी से करिकुलम एक्टिविटीज़ को चुनने की, तो क्या उससे इमेजिनेशन होगी? उसमें नहीं होगी। डी में कहा गया है कि आप उसे मोटिवेट करने की स्ट्रेटजीज अपनाएंगे, तो मोटिवेशन से इमेजिनेशन तो डेवलप नहीं होगा, इसीलिए इसमें हमारा आंसर है second. Let's go to the next question. After a story telling session the learners are asked to change the end of the story. देखिए वही क्वेश्चन है लगभग, बस प्रश्न का पूछने का तरीका बदला है। अब इसमें पूछा है कि बच्चे से कह दिया है कि आप स्टोरी का एंड कीजिए, तो उससे क्या होगा? जब बच्चा स्टोरी का एंड करेगा तो कुछ ना कुछ इमेजिन करेगा, जैसा कि मैंने अभी बताया था, और कुछ क्रिएटिव आइडियाज उसके दिमाग में आएंगे। तो यहाँ पर इससे क्या होगा? बच्चा इमेजिनेटिव एंड क्रिएटिव बनेगा। तो हमारा आंसर क्या हुआ? डी ऑप्शन, क्योंकि उसमें बच्चों को इमेजिनेटिव और क्रिएटिव बनाने की बात हुई है। Let's go to the next question. Learners are involved in individual activities, pair work, group work and whole class work because these. देखिए ग्रुप वर्क में क्या होता है? ग्रुप वर्क टीचिंग स्ट्रेटजीज में बिल्कुल यूज़ होना चाहिए और ये बहुत इम्प-, आ, अच्छी स्ट्रेटजी है, क्योंकि ग्रुप वर्क जो होता है वो बच्चे को कई अच्छी चीज़ें सिखाता है। बच-, ग्रुप वर्क से बच्चे में क्या डेवलप होता है हम वो देखते हैं। अगर बच्चा ग्रुप में वर्क करेगा तो पहली चीज़ क्या डेवलप होगी कि उसमें कोलैबोरेशन आएगा, यानी वो दूसरों का सहयोग करना सीखेगा। इसके अलावा टीम लीडिंग, यानी वो टीम को लीड करना सीखेगा। टीम को लीड करने के अलावा उसमें और भी कई लाइफ स्किल्स डेवलप होती हैं, जैसे वो केस स्टडी करना सीखेगा, उसकी क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप होगी। इसके अलावा हम कह सकते हैं कि बच्चे में प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी डेवलप होगी। तो ये सारी चीज़ें किससे डेवलप होती हैं? ग्रुप से। तो यहाँ पर हमें इसलिए याद रखना है, ग्रुप में हम वर्क करा रहे हैं तो इनमें से किसी भी चीज़ की बात किस में हो रही है। देखिए, अगर मैं पहले ऑप्शन को देखता हूँ, provide the learners enough opportunities to release in a language classroom, तो इसमें तो बात नहीं हुई है ऐसी कोई भी। सेकंड में have the sole aim of introducing variety in a language classroom, यहाँ भी ऐसी कोई बात नहीं हुई है। थर्ड में कि टीचर बहुत थक गया है तो वो अपनी एनर्जी सेव कर ले, ये भी इसमें भी कोई ऐसी बात नहीं हुई है। फोर्थ में कहा गया है कि ये उसे अपॉर्चुनिटीज़ देगा लैंग्वेज को एक फोकस रियल लाइफ सिचुएशंस में यूज़ करने की। देखिए, यहाँ पर जो आपके ग्रुप्स हैं, अगर उस उसमें बच्चा इंटरेक्ट करेगा तो वहाँ पर उसके अपने साथी होंगे, तो वहाँ पर उनसे वो उसी तरह से इंटरेक्शन करेगा जो कि बिल्कुल रियल लाइफ का होगा। यानी ग्रुप वर्क की जो एक्टिविटीज़ होती हैं वो रियल लाइफ सिचुएशन से जोड़ करके लैंग्वेज को यूज़ करने की अपॉर्चुनिटीज़ देती हैं। इसीलिए हमारा आंसर क्या होगा इसमें? D option. Let's go to the next question. When young learners seem to lose interest in the class, the teacher should. यानी जब लर्नर का इंटरेस्ट खत्म होने लगे क्लास में तो टीचर को क्या करना चाहिए? टेल अ स्टोरी और conduct an interesting activity, ask them to sit quietly for some time, allow them to go and play, ask them to sleep for a while. तो आप खुद सोच के देखिए, उनका इंटरेस्ट जा रहा है तो हम उसका इंटरेस्ट क्रिएट करेंगे। अब यह इंटरेस्ट क्रिएट किससे होगा? मुझे इंटरेस्ट क्रिएट करना है। अगर मैं उनसे सोने के लिए बोल दूंगा तो इंटरेस्ट नहीं आएगा। मतलब जाओ जाके खेलो, मतलब नहीं, क्लास से बाहर निकाल दिया है तो उनसे कहूँगा कि चुपचाप बैठ जाओ, ये भी नहीं, बच्चा एक्टिव रखना है हमें। हम अगर उनको कोई स्टोरी सुनाते हैं, कोई इंटरेस्टिंग एक्टिविटी कंडक्ट करवाते हैं तो बच्चा इंटरेस्ट लेने लगेगा और मोटिवेटेड हो जाएगा। इसीलिए हमारा आंसर इसमें फर्स्ट ऑप्शन है। Let's go to the next question. A text book describes a domestic scene which shows the father cooking in the kitchen, the mother coming home from work and their son swing. देखिए, हमारी जो सोसाइटी है उसमें जेंडर बायसनेस काफ़ी ज़्यादा है। तो यहाँ जेंडर बायस क्या होता है? जेंडर बायस का मतलब ये है कि हम कुछ ये मानते हैं कि ये फीमेल है, ये गर्ल है, ये लेडी है, तो ये घर का काम करेगी, या ये आपका मैन है, बॉय है, तो ये ऐसे काम नहीं करेगा जो कि एक लड़की करती है, झाड़ू नहीं लगाएगा, पोंछा नहीं करेगा। इस तरह की रूढ़िबद्धता हमारे समाज में इन्वॉल्व है। अगर यहाँ पर हम इनके अपोजिट काम करते हुए दिखा रहे हैं, जैसे आप इसमें देखें, यहाँ पर पिताजी कुकिंग कर रहे हैं, बेसिकली ऐसा माना जाता है माता करती हैं। यहाँ पर माता ऑफिस से आ रही हैं काम करके, जबकि बेसिकली पिता आते हैं। यहाँ पर बेटा सिलाई कर रहा है, आमतौर पर लड़की करती है। तो यहाँ पर उस जो जेंडर की रूढ़िबद्धता है उसे ख़त्म करने का प्रयास किया गया है, यानी रिमूविंग जेंडर बायसनेस। ये work is worship, dignity of labour या ये बाकी जितने भी ऑप्शंस हैं वो सब आपको कंफ्यूज करने के लिए आएंगे। जब भी ऐसा प्रश्न मिले जिसमें उल्टा काम कराया जा रहा है तो आप समझ लेना कि वहाँ पर जेंडर बायस जो है यानी लैंगिक पूर्वाग्रह जो है उसको हटाने का प्रयास किया जा रहा है। और अगर काम बिल्कुल वैसा दिखाया जाए जैसा कि रूढ़िबद्धता में है तो वहाँ पर रूढ़िबद्धता को बढ़ावा दिया जा रहा है। Let's go to the next question. Today teacher is regarded as, देखिए टीचर को हम क्या मानते हैं? टीचर को चाइल्ड सेंटर एजुकेशन में बच्चे का मित्र माना गया है, सुविधादाता माना गया है और गाइड माना गया है, यानी ये आंसर ऑल ऑफ दीज है। लेकिन अगर यहाँ पर प्रश्न को थोड़ा सा बदल दिया जाए और इसमें पूछा जाए एनसीएफ के अकॉर्डिंग टीचर क्या है, तो एनसीएफ ने टीचर को फैसिलिटेटर माना है। एनसीएफ के अकॉर्डिंग टीचर क्या है? फैसिलिटेटर है, फ्रेंड नहीं है। तो ये बात आपको याद रखनी है। बाकी मैं नेक्स्ट वीडियो में फिर से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर के आऊँगा। तब तक के लिए थैंक यू।